मैं Mrs Khare Lalbagh girls inter college के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं क्लास ट्वेल्व के लिए फिजिक्स सीरीज़ का part 157 लेके आई हूँ। आज मैं बताऊंगी human eye and image formation by the eye. Human eye है ना, नेत्र का गोला बच्चों ये बाहर से एक दृढ़ तथा अपारदर्शी श्वेत पर से ढका रहता है, जिसको कहते हैं दृढ़ पटल। गोले के सामने का भाग जो है पारदर्शी तथा उभरा हुआ रहता है, जिसको कहते हैं कार्निया। कार्निया के पीछे एक अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है, जिसको कहते हैं आइरिस। आइरिस के बीच में एक छेद होता है, जिसको कहते हैं नेत्र तारा। इसकी नेत्र तारा या पुतली, पुतली की एक खासियत होती है, जब प्रकाश अधिक होता है तो ये छोटी हो जाती है, सिकुड़ जाती है। जब प्रकाश अधिक होगा तो ये छोटी हो जाएगी, और जब प्रकाश कम होगा तो ये अपने आप बड़ी हो जाती है, जिसे सीमित प्रकाश की मात्रा ही अंदर जा पाती है। आइरिस के पीछे एक जो है नेत्र लेंस होता है। इसकी आगे के भाग की वक्रता त्रिज्या बड़ी होगी, पीछे के भाग की वक्रता त्रिज्या छोटी होती है। ये लेंस जो है कई परतों से मिलकर बना होता है, जिनके अपवर्तनांक बाहर से भीतर की ओर बढ़ते हैं, और लेंस अपने स्थान पर ये मांसपेशियों द्वारा टिका रहता है, मांसपेशियों द्वारा टिका रहेगा। इसके कार्निया और लेंस के बीच में एक लिक्विड होगा, जिसको कहेंगे जलीय द्रव है, जिसका अपवर्तनांक होता है 1.336। और इसके बाद लेंस और इधर इसके बीच में ये कांच द्रव होता है, ठीक है। ये भी ये ये पारद ये भी पारदर्शी द्रव है, ये आपका कांच द्रव कहलाएगा, विट्रस ह्यूमर। इसका अपवर्तनांक भी 1.336 ही होता है। अब देखिए दृढ़ पटल के नीचे एक काली झिल काली झिल्ली का काले रंग की झिल्ली होती है, जिसको कहते हैं कोराइड। दृढ़ पटल के नीचे की ये क्या कोराइड है काले रंग की। ये क्या है कि प्रकाश को शोषित करके प्रकाश के परावर्तन को रोकती है, आंतरिक परावर्तन को रोकती है, ठीक है।
अब देखिए इसके भीतर जो है ये होता है ये रेटिना, ट्रांसपेरेंट ये फिल्म होती है, इसको कहते हैं रेटिना। एक पारदर्शी झिल्ली सबसे भीतर, सबसे बाहर दृढ़ पटल, कोराइड, फिर है रेटिना। है रेटिना में अब यहाँ से प्रकाश, ये यहाँ से जो है ये प्रकाश सिराएँ निकल के, के मस्तिष्क तक पहुँचती हैं। तो जहाँ से ये, ये प्रकाश सिराएँ जो हैं ये भेद करके मस्तिष्क तक पहुँचती हैं, यहाँ पे इसको कहते हैं अंध बिंदु। क्या कहते हैं? अंध बिंदु। इस स्थान पर प्रकाश का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और रेटिना के बीचों बीच एक या तो पीला भाग होता है जहाँ प्रतिबिंब सबसे अधिक स्पष्ट दिखाई देता है, जिसको कहते हैं येलो स्पॉट। हम्म, अब नेत्र से प्रतिबिंब का बनना है ना, तो नेत्र के सामने कोई वस्तु रखी होगी तो उससे प्रकाश जो है कार्निया द्वारा जो है आँख के लेंस पे गिरेगा और ये लेंस इसका प्रतिबिंब, ये प्रकाश जो है, प्रकाश किरण जो है ये आप, ये आपका जलीय द्रव, कांच द्रव से होती हुई लेंस कांच द्रव से होती हुई रेटिना पर पहुंचती, रेटिना पे प्रतिबिंब बनता है तो वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है। अब लेंस से प्रतिबिंब का बनना समझ में आ रहा है बच्चों। जब रेटिना पे प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब बनता उल्टा, लेकिन जो है प्रतिबिंब बनने का संदेश प्रकाश शिराओं द्वारा मस्तिष्क में पहुंचता है, जिससे प्रतिबिंब के अनुभव के आधार पे ये प्रतिबिंब अनुभव के आधार पे सीधा दिखाई देता है। अब देखिए लेंस की नेत्र, नेत्र की समंजन क्षमता। अब देखिए नेत्र जो है दूर की वस्तु को भी देख लेता है और पास की वस्तु को भी देखता है। जब नेत्र दूर की वस्तु को देखता है तो अनंत पे रखी वस्तु को देख रहा है तो प्रकाश किरणें समांतर आएंगी और फोकस पे आके मिलती हैं। तो इस समय जो है आंख रिलैक्स होती है, मांसियाँ, मांसपेशियां ढीली रहती हैं, फोकस दूरी अधिकतम होती है। नेत्र लेंस से रेटिना तक की दूरी फोकस दूरी, नेत्र लेंस की फोकस दूरी होती है। मांस हैं तो मांसपेशियां रिलैक्स होती हैं। जब पास की वस्तु देखते हैं, हैं तो देखिए पास की वस्तु देखते हैं तो मांसपेशियां जो हैं लेंस पे दबाव डालती हैं, जिससे लेंस की, की जो है वक्रता त्रिज्या कम हो जाती है, वक्रता बढ़ जाती है, वक्रता त्रिज्या कम हो जाती है, फोकस दूरी कम हो जाती है।
तो निकट की वस्तु देखिए, डिफरेंट यू, यहाँ you infinity, यहाँ यू, यू ये आपका पास में है, है ना। डिफरेंट you के लिए we same, ये दूरी सेम है, है ये दूरी सेम है, तो क्या हो रहा, फोकस दूरी बदल रही है, ठीक है। तो जब पास की वस्तु देखते हैं तो आँख की नेत्र लेंस की मांसपेशियां दबाव डाल करके लेंस की वक्रता को बढ़ा देती हैं, वक्रता त्रिज्या कम हो जाती है, फोकस दूरी कम हो जाएगी, प्रतिबिंब फिर रेटिना पे बन जाएगा। तो इस तरह से आंख के लेंस में अपनी फोकस दूरी बदलने की क्षमता होती है। समझ में? जितनी ज़्यादा पास की वस्तु देखते हैं, इसको इस, इस पावर फोकस दूरी बदलने की क्षमता को क्या कहते हैं? Power of accommodation of eye है, समंजन क्षमता। तो जितनी अधिक पास की वस्तु देखते हैं उतनी अधिक समंजन क्षमता लगानी पड़ती है। तो आँख के निकट वो बिंदु, जैसे मान ली वो बिंदु जिस पर अधिकतम समंजन क्षमता लगा करके वस्तु स्पष्ट दिखाई दे सके, उसको कहते हैं निकट बिंदु। नॉर्मल आई के लिए ये 25 सेंटीमीटर होता है। 25 सेंटीमीटर पर कोई वस्तु रखी है तो वो स्पष्ट यहाँ पे रेटिना पे प्रतिबिंब बनाएगी तो स्पष्ट दिखाई देगा, ठीक है। और इससे नज़दीक अगर रखते हैं तो वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देगी। तो आँख से ये निकट बिंदु तक की दूरी जो है वो क्या कहलाती है? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, ठीक है। आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।